स्वागत है आप सबका फिर से मेरे चैनल पर, जिसका नाम है T A G Tally account GST. दोस्तों, मेरे इस चैनल पर टेली सॉफ्टवेयर में बेहद आसानी के साथ कार्य करना सिखाया जा रहा है। साथ ही साथ बहुत ही आसान भाषा में आपको जीएसटी के संबंध में जानकारी भी दी जा रही है। दोस्तों, सरलता ही मेरे चैनल की विशेषता है। जो भी टॉपिक लेता हूँ, उस टॉपिक को जितना सरल हो सकता है उतना सरल करके और पूरी तरह से एक्सप्लेन भी करता हूँ, जिससे कि सभी तरह के स्टूडेंट को आसानी से समझ में आ सके। तो आप भी टेली सॉफ्टवेयर में कार्य करना सीखना चाहते हैं, जीएसटी के संबंध में जानकारी लेना चाहते हैं, तो आप मेरे चैनल पर जाकर इस संबंध में जो वीडियो अपलोड है उनको देखकर जानकारी ले सकते हैं, ज्ञान अर्जन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि आज हम क्या सीखने जाएँगे, किस टॉपिक पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे जीएसटीआर वन रिपोर्ट के बारे में, ठीक है ना, और क्या सीखेंगे वो आपको सीधे हम चल के दिखाते हैं, ठीक है ना। ये तो आपको पता होगा दोस्तों कि ये जो टेली सॉफ्टवेयर में उसमें जब हम कार्य करते हैं तो यहाँ पर हम जो भी एंट्रीज करते हैं उन एंट्रीज के आधार पर ही यहाँ पर टेली सॉफ्टवेयर में जीएसटीआर वन रिटर्न समरी तैयार होती है और जीएसटीआर थ्री बी रिटर्न समरी तैयार होती है। आज बात करेंगे जीएसटीआर वन रिटर्न समरी में कि कुछ टेबल हैं जिन टेबल के बारे में ज्यादा कंफ्यूजन होता है कि उन टेबल में हमारी कौन सी सेल जाएँगी, तो आपको उन टेबल के बारे में आज जानकारी दी जाएगी। तो गेटवे ऑफ टेली मुख्य मेनू हमारे सामने है और हमने जो एंट्रीज कर रखी है उन एंट्रीज के आधार पर जीएसटीआर वन तैयार हुआ है। आज जीएसटीआर वन को हम देखेंगे और उनमें टेबल को समझेंगे। तो गेटवे ऑफ टेली मुख्य मेनू से हमको जाना है जीएसटीआर वन रिपोर्ट देखने के लिए। तो यहाँ से हम जाएँगे डिस्प्ले में, ठीक है ना, और डिस्प्ले के बाद फिर हम जाएँगे स्टेटरी रिपोर्ट्स में और फिर जाएँगे जीएसटी में और यहाँ पर जीएसटीआर वन को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर देंगे। तो हम आगे जीएसटीआर वन रिटर्न समरी में। आप चाहें तो गेटवे ऑफ टेली मुख्य मेनू से डीओजी वन प्रेस करके भी यहाँ पर आ सकते हैं बहुत ही शीघ्रता के साथ। अब यहाँ पर पीरियड है एक अप्रैल से लेकर तीस अप्रैल 2020 और ये जो जीएसटीआर वन रिटर्न समरी है ये हमने तैयार नहीं की है, ये तो हमारी जो हम एंट्रीज करते हैं उन एंट्रीज के आधार पर तैयार होती है। जो भी हमारी एंट्रीज जीएसटीआर वन में जानी होती है वो जीएसटीआर वन रिटर्न समरी में आ जाती है और जो भी हमारी entry GSTR three B return में जानी होती है वो अपने आप GSTR three B return summary जो तैयार होती है उसमें पहुँच जाती है। तो यहाँ पर कुछ टेबल हैं, इन टेबलों के माध्यम से हमें जीएसटीआर वन में जानकारी देनी होती है। हमारी कौन सी एंट्रीज किस टेबल में जाएँगी ये भी हमको ध्यान रखना होता है, वही आज आपको बताएँगे। सबसे पहले नंबर पर यहाँ पर शो हो रही है B to B invoices four A four B four C six B six C. इसमें देखेंगे तो इसमें दोस्तों आपको पता होगा बी टू बी इनवॉइस की जानकारी जाती है, यानी आपने ऐसी सेल की है, किसी रजिस्टर्ड पार्टी को सेल की है, ठीक है ना, आप जीएसटी में रजिस्टर्ड हैं और आपने जिसको सेल की है वो भी रजिस्टर्ड है, चाहे वो रेगुलर रजिस्टर्ड हो या कंपोजिशन टैक्सेबल पर्सन हो। तो इस तरह की जो भी आप सेल करेंगे वो आपकी बी टू बी इनवॉइस वाली टेबल में शामिल हो जाती है। जैसे यहाँ पर दो एंट्रीज शो हो रही हैं तो वो दो एंट्रीज हमने की हैं, वो देखिए इनका जीएसटी नंबर भी यहाँ पर शो हो रहा है, तो वो एंट्रीज आपकी यहाँ पर शो होंगी बी टू बी इनवॉइसेस के टेबल में। आप चाहें आपने अपनी स्टेट के रजिस्टर्ड पार्टी को सेल की हो या अपनी स्टेट से बाहर की रजिस्टर्ड पार्टी को सेल किया हो, सारी की सारी एंट्री इस तरह की आपकी बी टू बी इनवॉइस की टेबल में शो होंगी। इसके बाद टेबल है B to C large invoices five A five B. इसी में बहुत कंफ्यूजन होता है कि इस टेबल में कौन सी हमारी एंट्रीज आनी चाहिए और कौन सी एंट्रीज आएँगी। तो इस बारे में आज आपको बताएँगे B to C large invoice की जो टेबल है इसमें आपकी कौन सी एंट्री आएँगी। इसके बाद है दोस्तों B to C small invoices, ठीक है ना। तो स्मॉल INVOICES में क्या होता है वो भी आज आपको बताएँगे कि कौन सी एंट्री आपकी B to C small invoices में जाएँगी और कौन सी एंट्रीज आपकी B to C large invoice में जाएँगी। इसके साथ ही साथ यहाँ पर चार नंबर है टेबल और वहाँ पर लिखा हुआ है credit debit note registered nine B. तो इसमें क्या होगा कि जो आपने बी टू बी INVOICES दिए हैं ना, रजिस्टर्ड पार्टी को जो सेल की है, उनको यदि आप कोई क्रेडिट और डेबिट नोट इशू करते हैं तो वो आपके यहाँ पर credit debit note registered nine B की टेबल में आपको शो होंगे, ठीक है ना। इसके बाद नीचे एक और टेबल है credit debit note unregistered nine B. तो इसके बारे में भी कंफ्यूजन होता है कि credit debit note unregistered nine B इसमें कौन सी आपकी एंट्रीज शामिल होंगी, कौन सी एंट्रीज शो होंगी। तो मुख्य रूप से आज आपको तीन टेबलों के बारे में बताएँगे, B to C large invoices five A five B, B to C small invoices seven number है और credit debit note unregistered nine B. अब दोस्तों आपको बताते हैं सेकंड नंबर की टेबल है B to C large invoices five A five B. जब आप जीएसटी पोर्टल पर भी जाएँगे तो वहाँ पर आपको ये जीएसटीआर वन में ये टेबल होती है, है ना, five A five B, B to C large invoices. तो यहाँ पर आपको कौन सी एंट्रीज आएँगी वो आपको बताते हैं। इसके लिए आप समझ लें अच्छी तरीके से कि B to C large invoice, ठीक है ना, जो ये टेबल है five A five B, B to C large invoice, इसमें आपकी कौन सी एंट्रीज आएँगी। तो दोस्तों आप यहाँ पर मैंने लिख के आपको बताया है, तो आप यदि अपनी स्टेट से बाहर, सबसे पहली जो कंडीशन है वो ये है कि आप जो सेल कर रहे हैं, ठीक है ना, वो आपकी स्टेट से बाहर की हो, यानी इंटर स्टेट सेल हो, ठीक है ना। दूसरा, आप जो सेल करने जा रहे हैं वो इंटर स्टेट हो, इसके साथ ही साथ वो कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड पर्सन को की गई हो, ठीक है ना। कंज्यूमर मीन्स क्या है, उपभोक्ता, जो आपसे चीज ले जाएगा, कोई भी आइटम आपसे प्रोडक्ट परचेज करेगा और वो उसको क्या करेगा, यूज करेगा। अनरजिस्टर्ड यानी छोटे-छोटे जो व्यापारी होते हैं वो अनरजिस्टर्ड की श्रेणी में आते हैं, उनके पास भी जीएसटी नहीं होता है, तो उनके बारे में बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले आप समझ लें कि आप ऐसी सेल करेंगे जो कि आपकी स्टेट से बाहर की हो, फर्स्ट कंडीशन। सेकंड कंडीशन, वो सेल आपने कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड को की हो, ठीक है ना। तीसरी कंडीशन ये है कि जो आप इनको सेल्स का इनवॉइस देंगे, एक इनवॉइस की बात हो रही है, आप इनको जो सेल्स का इनवॉइस देंगे उस इनवॉइस की वैल्यू ठीक है ना, जो आप इनको सेल्स का इनवॉइस देंगे उसकी इनवॉइस वैल्यू दो लाख पचास हजार से ज्यादा है तो आपकी ऐसी सेल जाएगी B to C large table में, ठीक है ना। तो ऐसी सेल आपकी कहलाएगी बी टू सी लार्ज। तो आपको समझ में आ गया होगा कि बी टू सी लार्ज जो टेबल है उसमें आपकी कौन सी सेल जाएगी, ठीक है ना। सबसे पहली बात तो समझ में आ गई होगी कि आप अपनी स्टेट से बाहर सेल कर रहे हैं, कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड को कर रहे हैं, ठीक है ना, और ऐसा सेल्स इनवॉइस दे रहे हैं जिसकी एक ही सेल्स इनवॉइस की जो इनवॉइस आप देने जा रहे हैं उसकी इनवॉइस वैल्यू, इनवॉइस वैल्यू का आप टोटल वैल्यू भी समझ सकते हैं, यानी लास्ट जो वैल्यू होती है, है ना, वो ढाई लाख रुपए से ज्यादा है तो आपकी ऐसी sale B to C large कहलाएगी। इसके अलावा जो भी आपकी सेल होंगी कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड को, ठीक है ना, इसके अलावा सिर्फ एक यही एक कंडीशन है जिससे कि आप जो भी कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड को सेल करेंगे, ठीक है ना, वो आपकी सेल जाएगी B to C large table में। सिर्फ एक ही कंडीशन है, आपकी स्टेट से बाहर आपने सेल की हो, कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड को की हो, सेल्स इनवॉइस जो आपने उनको दिया है उस इनवॉइस की टोटल वैल्यू ढाई लाख रुपए से ज्यादा है, तभी आपकी B to C large table में आपकी सेल जाएगी। इसके अलावा आप कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड को कैसी भी सेल करेंगे, चाहे आप अपनी स्टेट में करें चाहे अपनी स्टेट से बाहर करें, ठीक है ना, इस कंडीशन के अलावा बाकी सारी की सारी आपकी सेल जाएँगी B to C small invoices में। चलिए आपको करके दिखाते हैं। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं B to C large invoices में आपको कोई भी यहाँ पर डाटा शो नहीं हो रहा है, तो इसकी एंट्री हम एक करते हैं और उस एंट्री के आधार पर आपको बताते हैं कि देखिए कैसे आपकी ये वाली जो सेल हम करेंगे वो सेल वहाँ पर जाएगी। इसके लिए हम यहाँ से चलते हैं अकाउंटिंग वाउचर में, वाउचर एंट्री करेंगे, ठीक है ना, और एफ एट प्रेस करके हमने सेल्स वाउचर को यहाँ पर ले आए। डेट जो भी है वो आप डेट डाल देंगे, मान के चलते हैं यहाँ पर एक अप्रैल है या दो अप्रैल है, जो भी आपकी डेट हो वो आप डेट यहाँ पर डाल देंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पर पार्टीज अकाउंट नेम में आ गया। अब यहाँ पर दो तरह से आप काम कर सकते हैं, आप चाहें तो यहाँ पर क्या करें, कैश कर दें, ठीक है ना, और कैश करने के बाद आप यहाँ पर बायर का नेम भी डाल सकते हैं, यानी जिसको आप सेल करने जा रहे हैं अपनी स्टेट से बाहर कि किसी पार्टी को सेल करने जा रहे हैं तो उसका नेम यहाँ पर डाल दें, एड्रेस के कॉलम में आप एड्रेस डाल दें, ठीक है ना। और यहाँ पर आप मध्य प्रदेश स्टेट है तो हम बात कर रहे हैं अपनी स्टेट से बाहर की, तो लिस्ट ऑफ स्टेट्स यहाँ पर आ गई, जो भी स्टेट है वो स्टेट आप यहाँ पर चयन कर लें। और इसके बाद जीएसटी रजिस्ट्रेशन टाइप में कंज्यूमर को दे रहे हैं तो कंज्यूमर कर लें, और अनरजिस्टर्ड को दे रहे हैं तो आप अनरजिस्टर्ड कर लें। लेकिन दूसरा तरीका ये भी है कि आप लेजर भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने एक लेजर बना के रखा है रोहित शर्मा के नेम से, ठीक है ना। अब रोहित शर्मा का जो हमने लेजर बनाया है वो आपको लेजर दिखाते हैं।
कंट्रोल के साथ एंटर प्रेस किया। अब देखिए रोहित शर्मा का हमने लेजर बनाया है सन्ड्री डेटर्स ग्रुप के अंडर में, और इनका हमने यहाँ पर एड्रेस भी डाल दिया है, और इनकी स्टेट है उत्तर प्रदेश। हमारी जो रजत ट्रेडर्स कंपनी है वो मध्य प्रदेश में है, और रोहित शर्मा जो ग्राहक हैं वो कहाँ के हैं? उत्तर प्रदेश के, यानी हमारी स्टेट से बाहर के हो गए। पहली कंडीशन हो गई। दूसरी बात क्या है, ये कौन है? कंज्यूमर है, ठीक है ना। तो इनको हमने क्या किया, रजिस्ट्रेशन टाइप में कंज्यूमर रख दिया। अभी क्या है, रोहित शर्मा हमारी स्टेट से बाहर के हैं और कंज्यूमर भी हैं, ठीक है ना। दो कंडीशन यहाँ पर फुलफिल हो रही है। इसके बाद तीसरी कंडीशन इनकी क्या है कि ढाई लाख रुपए से ज्यादा यदि हम इनको सेल कर देंगे एक इनवॉइस में, तो हमारी एंट्री चली जाएगी B to C large invoice में, ठीक है ना। बी टू सी लार्ज वाली जो टेबल है उसमें चली जाएगी। आइए करके देखते हैं। ये ग्राहक हैं और इन्होंने क्या किया, कुछ आइटम हमसे परचेज किए, तो हमने यहाँ पर A B C D E इस तरह से स्टॉक आइटम बना लिए हैं। मान के चलते हैं कि कलर टीवी है, एसी है, फ्रीज है, इस तरह के स्टॉक आइटम है, तो वो आप वो स्टॉक आइटम नेम यहाँ पर डाल देते हैं, ठीक है ना। मैंने यहाँ पर केवल A B C D E के नाम से स्टॉक आइटम बना ली है। अब मान के चलते ए स्टॉक आइटम है, आप इसको कुछ भी समझ सकते हैं, ठीक है ना। अब दो क्वांटिटी में इन्होंने हमसे लिया जिसकी पच्चीस हजार रुपए पर क्वांटिटी रेट थी। इसके बाद इन्होंने हमसे लिया बी स्टॉक आइटम, ये भी एक क्वांटिटी में लिया। इसके बाद सी स्टॉक आइटम एक क्वांटिटी में लिया और डी स्टॉक आइटम है वो इन्होंने दो क्वांटिटी में लिया। अब देखिए यहाँ पर यदि देखेंगे तो टैक्सेबल वैल्यू कितनी हो रही है, दो लाख पच्चीस हजार रुपए, ठीक है ना। अब इस पर लगेगा टैक्स। अब इस पर हमारी स्टेट से बाहर की पार्टी है ये, तो यहाँ पर हमको लगाना होगा आईजीएसटी टैक्स। अब देखिए आईजीएसटी टैक्स यहाँ पर हमने लगा दिया। अब इसकी टोटल वैल्यू, इनवॉइस वैल्यू किसको बोलते हैं दोस्तों, जो सबसे लास्ट वैल्यू होती है ना, टोटल वैल्यू। तो इनवॉइस वैल्यू का क्या कंडीशन थी, दो लाख पचास हजार रुपए से ऊपर, यानी हमारी स्टेट से बाहर हम सेल करेंगे तो हम अपनी स्टेट से बाहर सेल करने जा रहे हैं, क्योंकि रोहित शर्मा जो हमारी स्टेट के नहीं है, ये उत्तर प्रदेश के हैं। तो पहली कंडीशन तो ये हो गई। दूसरी क्या है, रोहित शर्मा कंज्यूमर भी है, है ना, मैंने बोला था कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड को करेंगे, तो रोहित शर्मा कंज्यूमर है, दूसरी कंडीशन भी यहाँ पर फुलफिल हो रही है। तीसरी कंडीशन ये थी कि इनको अब इस तरह की जो सेल करेंगे उसमें इनवॉइस वैल्यू दो लाख पचास हजार रुपए से ज्यादा होगी तो ये बी टू सी लार्ज में जाएगी। तो देखिए यहाँ पर दो लाख इकहत्तर हजार पांच सौ रुपए इसकी इनवॉइस वैल्यू हो रही है। अब हम इसको कर देते हैं एक्सेप्ट। अब इसको एक्सेप्ट करने के बाद अब हम फिर चलते हैं जीएसटीआर वन रिपोर्ट में। अब देखिए यहाँ पर जो हमने इनको सेल की थी ये वाली, वो B to C large invoices five A five B में शो होने लगी। वाउचर एक यहाँ पर शो रहा है, टैक्सेबल वैल्यू दो लाख पच्चीस हजार रुपए है, टैक्सेबल वैल्यू से काम नहीं करना है, आपकी जो इनवॉइस वैल्यू है, टोटल वैल्यू है, वो आपकी ढाई लाख रुपए से ऊपर निकल जाएगी, तो आपका ये वाली जो आपकी एंट्री है वो B to C large invoice में चली जाएगी। अब ये देखिए B to C large invoice में हमारी ये एंट्री आ गई, इसको सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर देते हैं तो देखिए यही वाली जो एंट्री है वो हमने यहाँ पर की थी, वो इस तरह से आ गई। तो आपको ये ध्यान रखना है कि केवल आप इतनी छोटी सी बात याद रख लें कि जो आप बिजनेस टू बिजनेस अगर करेंगे ना, रजिस्टर्ड पार्टी को सेल करेंगे तो वो तो आपका बी टू बी में आ जाएगा। अब ये कंज्यूमर की बात है, ये दोनों table B to C large और बी टू सी स्मॉल, ये दोनों कंज्यूमर और अनरजिस्टर्ड को सेल की बात करते हैं, ठीक है ना। तो हमने कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड को सेल की तो B to C large invoice वाली टेबल में हमारी वो ही एंट्री जाएगी जो एंट्री हमने अपनी स्टेट से बाहर की हो, किसी कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड को की हो, और उस इनवॉइस की वैल्यू, टोटल वैल्यू दो लाख पचास हजार रुपए से ज्यादा हो, ठीक है ना। तो वो एंट्री सिर्फ इसमें जाएँगी। अब मान लीजिए इन्हीं को हमने जो सेल की है, ठीक है ना, रोहित शर्मा को सेल की है, अब इसी इनवॉइस की वैल्यू यदि यहाँ पर दो लाख उनचास हजार नौ सौ निन्यानवे भी होती, ठीक है ना, तब भी ये किसमें जाता, ये जाती बी टू सी में चली जाती, क्योंकि दो लाख पचास हजार से ज्यादा जाएगी। अगर दो लाख पचास हजार रुपए भी इसकी टोटल इनवॉइस वैल्यू है ना, इसी, इसी कंडीशन में सेम टू सेम इसी तरह से यदि हम सेल कर रहे होते तो यहाँ पर यदि लास्ट इन वैल्यू जो है ना, इनवॉइस वैल्यू, वो यदि यहाँ पर दो लाख पचास हजार होती, दो लाख पचास हजार भी होती, तब भी ये कहाँ जाती, बी टू सी में चली जाती, क्योंकि दो लाख पचास हजार से ऊपर की इस तरह की सेल होगी वो ही जाएगी आपकी B to C large table में, ठीक है ना। अब आपको सिर्फ एक बात ये याद रखना है, इसके बाद अब बात करते हैं बी टू सी स्मॉल में आपकी कौन सी एंट्री जाएँगी। तो बी टू सी स्मॉल में आपकी कौन सी एंट्री जाएँगी वो आप अच्छी तरह से समझ लें। आपने अपने स्टेट से बाहर दो चीज रख लेते हैं यहाँ पर, अपनी स्टेट और अपनी स्टेट से बाहर। आपने अपनी स्टेट से बाहर सेल की किसी भी अन, अगर आप जो है ना अपनी स्टेट से बाहर रजिस्टर्ड को करेंगे तो, तो वो बी टू बी में चली जाएगी, ठीक है ना। अब अनरजिस्टर्ड या कंज्यूमर को कर रहे हैं तो बी टू सी स्मॉल जो सेवन टेबल है इसमें आपकी वो एंट्री जाएँगी, ठीक है ना। आपने सेल की अपनी स्टेट से बाहर के किसी भी कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड को, जिसकी एक इनवॉइस जो आप दे रहे हैं उसकी वैल्यू दो लाख पचास हजार रुपए तक है, तो वो आपकी बी टू सी स्मॉल में शामिल होगी। इसके अलावा अपनी स्टेट की बात करें तो अपनी स्टेट में आप चाहें दो लाख पचास हजार रुपए से नीचे की सेल करें कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड को, या दो लाख पचास हजार रुपए से ऊपर की करें कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड को, वो एंट्री भी आपकी B to C small invoices में ही आएँगी, ठीक है ना। तो इस तरह की सारी एंट्री यहाँ पर आ गई। अब बात करते हैं कि Credit debit note unregistered nine B तो इसके बारे में आप समझ जाएँ, इसमें क्या लिखा है? क्रेडिट डेबिट नोट जो आप इशू करेंगे अनरजिस्टर्ड को, वो आपकी नाइन बी टेबल में शो होंगे। तो बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि बी टू सी की जो है ना LARGE भी है इनवॉइस और B to C small invoices भी है, दोनों टेबल हैं। तो इसमें केवल वो ही आपके क्रेडिट या डेबिट नोट आएँगे दोस्तों, जो कि आप B to C large invoice जो दिया है उसके बिहाफ पे आप करेंगे एंट्री किसकी, क्रेडिट या डेबिट नोट की। क्योंकि यहाँ पर अनरजिस्टर्ड लिखा है क्रेडिट डेबिट नोट, तो लोग ये सोचते हैं कि यदि हम B to C large invoice के लिए है ना, अगर क्रेडिट या डेबिट नोट इशू करते हैं वो भी इसमें आएगा। इसके अलावा B to C small invoices है, इसकी भी एंट्री जो भी हम क्रेडिट डेबिट नोट की करेंगे वो इसमें आएगी। तो ऐसा नहीं है दोस्तों, क्योंकि B to C small invoices आपने किसी को दिए, ठीक है ना, वो इस टेबल में आ गए। अब यदि जो आपने बी टू सी इनवॉइस दिए हैं, सेल की है, उसके अगेंस्ट अगर आप कोई क्रेडिट या डेबिट नोट इशू करते हैं तो वो B to C small invoices इसी में एडजस्ट हो जाएगा, इसी में माइनस हो जाएगा या प्लस होना होगा तो प्लस हो जाएगा, वो अलग से जानकारी नहीं जाएगी। ये जो टेबल है credit debit note unregistered nine V, जो आपको यहां पर भी दिखाते हैं, ये देखिए credit debit notes unregistered nine V number की जो टेबल है, इसमें बताते हैं कि आपकी कौन सी जाएगी। तो इसमें केवल वही जानकारी जाएगी जो B to C large invoice आपने दिया। जैसे अभी हमने ये B to C large invoice दिया है रोहित शर्मा को, ठीक है ना। अब इसमें से कोई माल हमारे पास वापस आ जाता है, एक आध प्रोडक्ट वापस आ जाता है, तो हम क्या करेंगे, क्रेडिट नोट में इसकी एंट्री करेंगे, ठीक है ना, सेल्स रिटर्न की एंट्री करेंगे, तो वो एंट्री हमारी इसमें आएगी, ठीक है ना। समझ गए आप कि B to C large invoice के अगेंस्ट में जब भी आप कोई क्रेडिट या डेबिट नोट इश्यू करेंगे, वो ही एंट्री आपकी आएंगी इसमें credit debit note unregistered nine B table में। चलिए एक करके देखते हैं, ठीक है ना। हमने क्या किया था, रोहित कुमार को माल बेचा था, वाउचर एंट्री में चलते हैं। अब इनमें से मान के चलते कोई प्रोडक्ट हमारे पास वापस आ गया किसी वजह से, तो हम क्या करेंगे, उसकी एंट्री करेंगे क्रेडिट नोट वाउचर में सेल्स रिटर्न की। तो यहाँ पर हमने क्रेडिट नोट वाउचर ले लिया, जो भी डेट हो वो डेट डाल देंगे। ये ओरिजिनल इनवॉइस नंबर यहाँ पर आता है, तो पांच नंबर का ओरिजिनल इनवॉइस नंबर तब वो हमने डाल दिया और उसकी डेट डाल दी। अब यहाँ पर है पार्टीज अकाउंट नेम, तो हम क्या करेंगे, रोहित शर्मा के नाम से हमने लेजर बनाया था, तो यहाँ पर हमने डाल दिया रोहित शर्मा, ठीक है ना। और इनके संबंधित जानकारी थी वो आपकी यहाँ पर आ गई। यहाँ पर लेंगे सेल्स रिटर्न का लेजर। अब ए स्टॉक आइटम हमने इनको सेल किया था, ठीक है ना, इसमें से मान के चलते हैं एक स्टॉक आइटम हमारा वापस आ गया, ठीक है ना, आ गया। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, आईजीएसटी लगा देंगे, इसकी हमने एंट्री कर ली और यहाँ पर हम जानकारी देंगे सेल्स रिटर्न, ठीक है। और इस तरह से हमने सेल्स रिटर्न की एंट्री कर ली। यानी किसके अगेंस्ट हम कर रहे हैं, आपको ये ध्यान रखना है। ये B to C large invoice जो हमने दिया था उसके अगेंस्ट में हम सेल्स रिटर्न की एंट्री कर रहे हैं, इसलिए ये जाएगी किसमें, क्रेडिट डेबिट नोट वाली जो ये आपकी टेबल है, इस टेबल में शो होगी nine B credit debit notes unregistered में, है ना। और यदि यही क्रेडिट नोट की जो एंट्री यदि हम करते किसमें, B to C small invoice हमने जिसको दिया था उसके अगेंस्ट में करते, तो ये हमारी अलग से शामिल नहीं होती, ये बी टू सी इनवॉइस जो सेवन नंबर की टेबल है उसी में एडजस्ट हो जाएगी और उसी में एडजस्ट करके आपको रखना है। तो ये हमने एंट्री कर दी सेल्स रिटर्न की। अब हम फिर से आ जाते हैं, टी ओ जी वन प्रेस किया। अब देखिए यहाँ पर जो एंट्री थी वो हमारी शो होने लगी। ये देखिए credit debit notes unregistered nine B, पच्चीस हजार रुपए इसकी टैक्सेबल वैल्यू माइनस हो गई, ठीक है ना, क्योंकि ये माइनस होगी, वापस आ गया माल। और इसी तरह से आईजीएसटी जो हमने इनसे कलेक्ट किया था छियालीस हजार पांच सौ रुपए, उसमें ये चार हजार पांच सौ रुपए माइनस भी हो गए। इसको सेलेक्ट करके जब एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पर, और इनवॉइस का अमाउंट भी यहाँ पर शो हो रहा है उनतीस हजार पांच सौ रुपए माइनस, ठीक है ना। अब इसको सेलेक्ट करके एंटर प्रेस कर देंगे तो ये देखिए यही वाली हमारी एंट्री है, पच्चीस हजार रुपए टैक्सेबल वैल्यू है, पैंतालीस सौ रुपए इस पर आईजीएसटी टैक्स और उनतीस हजार पांच सौ रुपए इसकी टोटल इनवॉइस वैल्यू है। तो कौन सी एंट्री इसमें आई, जो हमने क्या किया था रोहित कुमार को जो हमने सेल की थी, इसी रोहित शर्मा को जो हमने सेल की थी, इसी सेल के अगेंस्ट में हमने जो प्रोडक्ट हमारे पास वापस आया, तो इसी जो हमने सेल की थी उसी के अगेंस्ट हमने क्या किया, सेल्स रिटर्न की एंट्री की क्रेडिट नोट वाउचर में, और वो यहाँ पर इस तरह से शो होने लगी। तो आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों, छोटी सी बात है, थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे। बी टू बी INVOICES में आपकी वो एंट्री आएंगी जो कि आपने रजिस्टर्ड पार्टी को की है, ठीक है ना। B to C large invoices में सिर्फ और सिर्फ एक ही एंट्री आएगी। कौन सी एंट्री आएगी, आपकी स्टेट से बाहर आपने सेल की हो, अनरजिस्टर्ड या कंज्यूमर को सेल की हो, सेकंड कंडीशन। और थर्ड कंडीशन, इनवॉइस की वैल्यू दो लाख पचास हजार रुपए से ज्यादा हो। और इसके अलावा जो भी आप कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड को, यानी जो एंट्री आपकी बी टू सी LARGE में नहीं आ रही है, जो मैंने कंडीशन बताई वो कंडीशन फुलफिल नहीं हो रही है, इसके अलावा आप जो भी कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड को सेल करेंगे वो सारी की सारी आपकी B to C SMALL INVOICES में आएंगी। और B to C SMALL INVOICES के अगेंस्ट में यदि आप कोई क्रेडिट नोट जो है इशू करते हैं, सेल्स रिटर्न की आप एंट्री करते हैं, तो वो आपकी B to C SMALL INVOICES है इसी में प्लस माइनस होके आ जाएगी, ठीक है ना। और credit note debit note registered, तो जो आपने बी टू बी सेल की है फर्स्ट नंबर टेबल में, उसके अगेंस्ट में यदि आप कोई, अ, क्रेडिट या डेबिट नोट इशू करते हैं तो वो आपको इस टेबल में शो होगा। और ये credit debit notes unregistered nine B की जो टेबल है, इसमें आपने बी टू सी LARGE जो इनवॉइस दिया है उसके अगेंस्ट में यदि आप क्रेडिट और डेबिट नोट इशू करते हैं तो वही आपके इसमें शो होंगे। तो दोस्तों आशा है कि आज का टॉपिक आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।